सुबह के पाँच बजे अलार्म बजा और कबीर अपने बिस्तर से उठ के अपने लैपटॉप के पास गया और जैसे ही उसने आज की टू डूज लिस्ट देखी वो घबरा गया। दरअसल पिछले कुछ हफ्तों से वह अपने ई कॉमर्स वेबसाइट और अपने पॉडकास्ट को लॉन्च करने के लिए इतना ज़्यादा काम कर रहा था कि अब वो एग्जॉस्टेड फील करने लगा था। उसने सोचा करने के लिए इतना कुछ है, पता नहीं मैं कर पाऊंगा कि नहीं, कहीं मैंने कॉर्पोरेट जॉब छोड़ के कोई गलती तो नहीं कर दी। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के पहले कबीर एक जाने माने क्लोथिंग ब्रांड में क्वालिटी एश्योरेंस मैनेजर था। अच्छी खासी सैलरी थी, साथ में वीकेंड पर छुट्टी, शाम को घर पर चिल आउट करने का मौका। लेकिन जब से उसने अपना ड्रीम परस्यू करने का सोचा है, बेचारा पूरे टाइम काम में बिजी रहता है। उसने कई टाइम मैनेजमेंट की बुक पढ़ी, सब कुछ शेड्यूल किया, लेकिन फिर भी कुछ तो कमी थी। उसके पास हमेशा ही टाइम का शॉर्टेज रहता था। एक दिन उसके दोस्त ने उसे साइंस ऑफ प्रोडक्टिविटी और फ्लो स्टेट के बारे में बताया। उसे वो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। उसने वो टर्म्स को गूगल किया और प्रोडक्टिविटी के बारे में उसे बढ़ाने के तरीकों के बारे में जाना। उसने उन मेथड्स को फॉलो किया और अपने काम के दौरान पीक प्रोडक्टिविटी को हिट करने लगा। उसने देखा कि जो काम चार घंटे में होता था वो अब एक से डेढ़ घंटे में होने लगा। सब कुछ अपनी जगह ठीक होता जा रहा था और देखते ही देखते उसकी सेविंग्स खत्म होने से पहले उसके पॉडकास्ट और वेबसाइट की अर्निंग शुरू हो गई। प्रोडक्टिविटी एक ऐसा शब्द जिसका रिलेवेंस आज के मॉडर्न और बिजी टाइम में काफ़ी बढ़ गया है, क्योंकि आज हमें टाइम मैनेजमेंट की बुक पढ़ के अपने दिमाग को 24 घंटे काम करने के लिए फोर्स करने की जगह अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के बारे में सोचने की ज़रूरत है। प्रोडक्टिविटी एक सिंपल मतलब ये है कि आप एक गिवन टाइम में कितना काम कर सकते हो। आपने फील किया होगा कि किसी दिन आप बाकी दिनों के मुकाबले ज़्यादा जल्दी काम कर पा रहे हो। काम करते करते आप इतना खो गए कि आपको वक्त का पता ही नहीं चला। तो आखिर प्रोडक्टिविटी के पीछे साइंस क्या है? वह साइंस है फ्लो स्टेट। फ्लो स्टेट यानी कि वो फिजियोलॉजिकल और साइकोलॉजिकल स्टेट जहां आप फिजिकली और मेंटली अपने पीक परफॉर्मेंस पर होते हैं। इसे आपने हाइपर फोकस, फुल इमर्शन और बीइंग इन द जोन जैसे कई नामों से भी सुना होगा। जब आप फ्लो स्टेट में होते हो तो आप अपने काम में वन ऑन वन होते हो। जब आपका पूरा फोकस सिर्फ और सिर्फ अपने काम पर होता है, आपके दिमाग में कोई दूसरा थॉट नहीं होता। भूख, प्यास, थकन जैसी चीज़ें भी आपको याद नहीं रहती। ये 1975 से पहले इस स्टेट को क्रिएटिव लोगों का इनबाउंड टैलेंट समझा जाता था। 1975 में हंगरी के फिजियोलॉजिस्ट मिहाली ने फ्लो स्टेट के कॉन्सेप्ट को लाकर प्रोडक्टिविटी को रिवोल्यूशनाइज कर दिया। इस कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल मॉडर्न टाइम में हर फील्ड में किया जा सकता है, चाहे वह कॉरपोरेट वर्ल्ड हो या स्टूडेंट लाइफ। हर कोई फ्लो स्टेट अटेन करके अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकता है। दोस्तों, एक बात तो साफ है कि टेक्नोलॉजी के बढ़ने के साथ साथ हमारी लाइफ में करने के लिए इतना कुछ हो गया है कि खुद के लिए, फैमिली के लिए और सोशलाइज होने के लिए टाइम निकालना बहुत मुश्किल हो गया है। एक दिन में आज भी 24 घंटे ही हैं, कल भी 24 थे और आने वाले टाइम में भी 24 ही रहेंगे। इसलिए समय तो बढ़ने से रहा, इन द एंड हमें ही अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ानी होगी। लेकिन कैसे? आइए इस video के जरिए हम जानते हैं फ्लो स्टेट के साइंस को और फ्लो स्टेट मेंटेन करके अपनी प्रोडक्टिविटी को 500 गुना बढ़ाने के 3C method को।
तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं the science of flow state. अमेरिकी ऑथर और जर्नलिस्ट स्टीव कोटलर ने अपनी किताब द आर्ट ऑफ इम्पॉसिबल में लिखा है कि फ्लो स्टेट के दौरान आपकी फिजिकल और मेंटल एबिलिटी अपने टॉप पर होती है। आपका ब्रेन पर सेकेंड नॉर्मल से कहीं ज़्यादा थॉट क्रिएट्स भी करता है और उन्हें डीपली प्रोसेस भी करता है। अगर आप हर दिन केवल दो घंटे अपने फ्लो स्टेट में काम करते हो तो आप हफ्ते में नॉर्मल तरीके से 24 घंटे काम करने वालों से भी ज़्यादा काम कर सकते हो। यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के प्रोफेसर जेम्स ओ मैकेंसी ने अपनी रिसर्च में पाया कि आप अपने फ्लो स्टेट में बिताए टाइम को 15 से 20 परसेंट भी बढ़ा दो तो आपकी प्रोडक्टिविटी ऑलमोस्ट डबल हो जाएगी। रिसर्च में यह भी पता चला है कि फ्लो स्टेट के दौरान हमारे ब्रेन वेव्स में ड्रेसिक चेंजेज आते हैं। अपने नॉर्मल कॉन्शियस स्टेट में हमारा brain high frequency beta waves generate करता है, जबकि फ्लो स्टेट में ब्रेन वेव्स बीटा वेव्स से बदलकर लो फ्रीक्वेंसी अल्फा और थीटा वेव्स बन जाती हैं। अल्फा वेव्स यानी आठ से बारह हर्ट्ज की वेवलेंथ। इस दौरान ब्रेन एकदम काम और रिलैक्स रहता है और हमारा फुल फोकस प्रेजेंट में चल रही एक्टिविटी पर रहता है। यही वो स्टेट है जहां हम किसी भी इंफॉर्मेशन को आसानी से ऑब्जर्व करके प्रोसेस कर सकते हैं। जब आप इस स्टेट को पाँच से दस मिनट तक मेंटेन कर लेते हो तो ब्रेन इससे भी आगे की स्टेज पर जाता है, यानी थीटा स्टेट में, जहां तीन से आठ हर्ट्ज वाली वेवलेंथ की थीटा वेव्स जनरेट होती है। ये स्टेट कुछ इस तरह की होती है जैसे आप सोने और जागने के बीच के ट्रांजिशन में हो। इस स्टेट में आपकी मेमोरी, लर्निंग पावर और इंट्यूशन अपने पीक पर होती है। यही वह स्टेट है जहाँ ज़्यादातर क्रिएटिव आइडियाज आते हैं। अल्फा और थीटा वो स्टेट है जो नॉर्मली डीप मेडिटेशन से अटेन की जाती है। ब्रेन वेव्स के साथ साथ फ्लो स्टेट में बॉडी की न्यूरोकेमिस्ट्री भी बदल जाती है। हमारा ब्रेन पांच केमिकल सिग्नल्स का कॉम्बिनेशन रिलीज करता है, जो है डोपामिन, एंडोर्फिन, एनेंडामाइड, सेरोटोनिन और ऑक्सीटोसिन। अगर आप इन केमिकल्स को गूगल करके देखोगे तो आपको ये पता चलेगा कि नॉर्मली ये केमिकल्स हमारा ब्रेन रिवॉर्ड के तौर पर तब रिलीज करता है जब भी कोई प्लेजरेबल एक्टिविटी होती है। फ्लो स्टेट में इन सबका एक साथ निकलना इस स्टेट को प्लेजरेबल, मीनिंगफुल और एडिक्टिव बना देता है। यानी एक बार आपको इस स्टेट की आदत पड़ गई तो आपको काम करने के लिए किसी मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद काम करना चाहोगे। लेकिन जितना सच ये है कि फ्लो स्टेट में हमारा ब्रेन इनक्रेडिबली पावरफुल हो जाता है, उतना ही सच यह भी है कि ज़्यादातर लोग अपने वर्किंग आवर का केवल फाइव परसेंट हिस्सा ही सही फ्लो स्टेट में बिताते हैं। ऐसा क्यों है? इसका सबसे बड़ा कारण है इंफॉर्मेशन ओवरलोड और डिस्ट्रैक्शंस। काम करने के लिए बैठे नहीं कि मैनेजर का फ़ोन आ जाता है मीटिंग के लिए। फ़ोन पर दोस्त की नई इंस्टाग्राम पिक्चर फ्लैश करने लगती हैं, कभी अर्जेंट ईमेल तो कभी किसी का मैसेज। अभी फ़ोन साइलेंट करके साइड में रखा ही था कि आपका कलीग कुछ इन्फॉर्मेशन लेके आपके पास आ जाता है। कुल मिलाकर दुनिया डिस्ट्रैक्शन से भरी पड़ी है। Time management app rescue time ने 1500 लोगों पर स्टडी की और अपनी स्टडी में पाया कि ऑन एन एवरेज एक आदमी 6 से 8 मिनट में अपने स्मार्टफोन की वजह से डिस्ट्रैक्ट होता है। माइक्रोसॉफ्ट ने भी अपनी एक स्टडी में दावा किया है कि सन 2000 के बाद से एवरेज अटेंशन टाइम 33 परसेंट से कम हो गया है। तो इसमें हैरानी की कोई बात नहीं कि क्यों हम सब अपने काम को पूरा करने के लिए इतना स्ट्रगल करते हैं।
आइए अब हम देखते हैं three C method for hacking flow state. वैसे तो फ्लो स्टेट मॉडर्न वर्ल्ड के लिए एक सुपर पावर है, लेकिन सभी डिस्ट्रैक्शंस को पार करते हुए इसे अटेन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। न्यूरोसाइंस के आर्टिकल और रिसर्च पेपर पर बेस्ड यह 3C method आपकी इस मुश्किल को आसान कर देगा। पहला सी है create a distraction free environment, दूसरा सी है कंट्रोलिंग द मंकी माइंड और तीसरा सी है कॉग्निटिव ऑप्टिमाइजेशन। अब इन तीनों सीज को जरा डिटेल में समझते हैं। फ्लो स्टेट कब अटेन होता है? जब आप काम करते करते उसमें इतना खो जाते हैं कि आपको टाइम और स्पेस का कोई अंदाज़ा ही नहीं होता, तब आप फ्लो स्टेट में होते हो। जब आपका होना और काम करना एक हो जाता है, मानो बस आप इसी काम के लिए बने हो, तब आप फ्लो स्टेट में होते हो। आप काम शुरू करते ही फ्लो स्टेट नहीं अटेन कर लेते, बल्कि साइंटिस्ट कहते हैं कि इसके लिए आपको कम से कम 15 से 20 मिनट्स बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के काम को फुल फोकस के साथ करना होगा। अगर आप 20 मिनट के फोकस से पहले ही डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो तो कभी फ्लो स्टेट में पहुंच ही नहीं पाओगे। चलो मान लिया कि आपने फ्लो स्टेट अटेन भी कर लिया, तभी टेबल पर रखे फ़ोन से कोई नोटिफिकेशन आया, आपने उसे बस एक ही नज़र दी और वापस अपना काम करने लग गए, लेकिन तभी माइंड ने कहा, हाँ तो मैं कहाँ था? यानी बस एक सेकंड के डिस्ट्रैक्शन से आपका पूरा फ्लो स्टेट टूट जाता है और आपका आने वाला आधा घंटा बर्बाद हो जाता है। इसलिए डिस्ट्रैक्शन फ्लो का जानी दुश्मन है। तो अगर आप फ्लो स्टेट पाना चाहते हो और उसे मेंटेन रखना चाहते हो तो आपको एक डिस्ट्रैक्शन फ्री एनवायरनमेंट में काम करना होगा। Create a distraction free environment. अब देखते हैं second C, controlling the monkey mind. Distraction दो तरह के हो सकते हैं, एक्सटर्नल और इंटरनल। अब जबकि हमने एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शंस को बंद कर दिया है तो अब बारी है इंटरनल डिस्ट्रैक्शन को हैंडल करने की। हमारा दिमाग दिन भर चलते रहने वाली मशीन है, अगर हम इसे कंट्रोल ना करें तो यह दिन भर एक थॉट से दूसरे थॉट पर जंप करता रहेगा, जैसे कोई बंदर एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर करता है। इसलिए बुद्धिज्म में हमारे अनकंट्रोल्ड माइंड को द मंकी माइंड कहते हैं। गौर करने की बात यह है कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में की गई एक रिसर्च के मुताबिक हम अपने दिन का लगभग 50% हिस्सा इसी मंकी माइंड द्वारा क्रिएट किए गए थॉट्स के साथ बिताते हैं। Uncontrolled mind mental fatigue cause करता है, यानी कि आपका दिमाग सोचते सोचते थकने लगता है और आप बिना किसी फिजिकल वर्क के थका हुआ महसूस करते हो। ऐसे में फ्लो स्टेट हासिल करना नियरली इम्पॉसिबल है। यानी कि इंटरनल डिस्ट्रैक्शंस को रोकने के लिए आपको अपने माइंड और उसके थॉट्स को कंट्रोल करना होगा। इसके लिए आप इन ट्रिक्स को अपना सकते हैं। नंबर वन है अपना इंफॉर्मेशन इनटेक कम करो। जब भी हम न्यूज़ सुनते हैं या किसी इंसिडेंट और मैटर के बारे में जानते हैं तो हमारा माइंड उसे प्रोसेस करके तर्क ढूंढने लगता है। यानी आप जितनी इंफॉर्मेशन कंज्यूम करोगे आपके माइंड में उतनी ही प्रोसेसिंग होगी। यानी आप जितनी इंफॉर्मेशन कंज्यूम करोगे आपके माइंड में उतनी प्रोसेसिंग होगी, जिसका नतीजा होता है मेंटल फटीग। तो न्यूज़, सोशल मीडिया इंटेक और गॉसिपिंग को जितना हो सके कम करो। नंबर टू है एक नोटबुक को लेकर काम करने बैठो। जब भी आप काम कर रहे हो, कोई थॉट, आइडिया या रिमाइंडर आपके माइंड में आया तो उसे नोटबुक पर लिख लो, क्योंकि आपको अपने दिमाग को आइडियाज का स्टोरेज बॉक्स नहीं बल्कि उसे क्रिएटर बनाना है। नंबर थ्री है शुगर और कैफीन का कंजम्पशन कम कर दो।
लोगों को दिन में चार से पाँच बार चाय और कॉफ़ी पीने की आदत होती है, लेकिन ये साइंटिफिकली प्रूव फैक्ट है कि कैफीन और शुगर की ज़रूरत से ज़्यादा इंटेक से हमारा दिमाग ओवर थिंकर और अनकंट्रोलेबल हो जाता है। नंबर फोर है जर्नलिंग स्टार्ट करो। कहा जाता है once it's on the paper it's not in your mind. और नंबर फाइव है मेडिटेशन। अपने माइंड को अपनी मुट्ठी में करने का सबसे आसान तरीका है मेडिटेशन। ज़रूरी नहीं कि आप घंटों मेडिटेट करो, केवल पाँच से दस मिनट आँख बंद करके डीप ब्रीदिंग करो और अपने माइंड में थॉट्स को आने दो, उन्हें बिना जज किए पास ऑन होने दो। अपने सांस को अंदर बाहर जाते महसूस करो, आपका काम हो जाएगा। अब आते हैं 3C method के थर्ड सी पर, जो है कॉग्निटिव ऑप्टिमाइजेशन। सिंपल शब्दों में समझे तो कॉग्निटिव ऑप्टिमाइजेशन का मतलब होता है आपके सोचने, समझने और नॉलेज हासिल करने के प्रोसेस को जितना हो सके बढ़ाना। इंटरनल और एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन से छुटकारा पाने के बाद अब बारी आती है मेंटल पावर को मैक्सिमाइज करने की, यानी कॉग्निटिव ऑप्टिमाइजेशन की। आइए बात करते हैं न्यूरोसाइंटिस्ट द्वारा सजेस्ट किए कुछ कॉग्निटिव बूस्टर्स की, जो आपको अपने डीपेस्ट और मैक्सिमम परफॉर्मेंस तक पहुंचाने में आपकी हेल्प करेंगे। Make use of your peak energy time. आपके लिए दिन का वो कौन सा टाइम है जब आप सबसे ज़्यादा मेंटल एक्टिव और फोकस्ड महसूस करते हो? कुछ लोग लेट नाइट वर्क करना पसंद करते हैं तो कुछ लोग अर्ली मॉर्निंग, लेकिन ज़्यादातर लोगों के लिए मॉर्निंग का टाइम बेस्ट रहता है। इसलिए अपने सुबह के पीक एनर्जी टाइम को ईमेल्स, मीटिंग्स, चाय, काफ़ी, गपशप में वेस्ट करने की बजाय आप अपने सबसे ज़्यादा स्किल रिक्वायरिंग काम को उस टाइम करो। रात भर के रेस्ट के बाद मॉर्निंग में हमारा माइंड और बॉडी कंप्लीटली रिलैक्स स्टेट में होते हैं, इसलिए अपने इंपॉर्टेंट और क्रिएटिव कामों के लिए मॉर्निंग में दो से तीन घंटे जरूर रखो। Listen to specifically design playlist. Music के हीलिंग पावर के बारे में तो हम सब जानते हैं, लेकिन क्या आप ये जानते हो कि म्यूजिक फोकस और कॉन्सेंट्रेशन में आपकी मदद करता है? यह साइंटिफिकली प्रूफ फैक्ट है, कुछ स्पेशल टाइप के म्यूजिक आपके ब्रेन को डीप फोकस वाले अल्फा और थीटा वेव्स की स्टेट में ले आते हैं। आप भी अपनी एक ऐसी प्लेलिस्ट बनाओ और इसको सुनो, इससे आपको बाहर की आवाज़ें भी सुनाई नहीं देंगी और साथ ही फोकस करने में भी आसानी होगी। यूज कैफीन स्ट्रेटेजिकली। अभी हमने बात की थी कि ज़्यादा कैफीन इंटेक से हमारा माइंड मंकी माइंड में बदल जाता है, लेकिन यह भी सच है कि हल्का सा कैफीन आपकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकता है। नेक्स्ट है check your water intake. Body में पानी की कमी ब्रेन फॉग का कारण बन सकती है। ब्रेन फॉग एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आप memory problem, lack of mental clarity, poor concentration और इनेबिलिटी टू फोकस जैसी सिम्टम्स महसूस करते हैं। अगर आपकी बॉडी डिहाइड्रेट है तो ये प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए दिन में कम से कम तीन से चार लीटर पानी जरूर पिए। नेक्स्ट है टास्क मैनेजिंग। टास्क को ऐसे मैनेज करो कि वह आपकी स्किल की लिमिट को तो पुश करे, लेकिन इतना भी डिफिकल्ट ना हो कि आप उसे पूरा ही ना कर पाओ। अगर आपको कोई डिफिकल्ट टास्क करेक्ट करना भी है तो उसे इस तरह से ब्रेक करो कि जब भी आप काम करने बैठो तो आपको काम होता हुआ दिखे, यानी कि work should be challenging but not too difficult to handle.
इस दुनिया में ज़्यादातर लोग डिस्ट्रैक्टेड एनवायरनमेंट में रह रहे हैं। ऐसे में फ्लो स्टेट के कॉन्सेप्ट को समझकर अपनी पीक परफॉर्मेंस अटेन करके दूसरों से एक कदम आगे निकल सकते हो। लेकिन इस कॉम्पिटिटिव एज को हासिल करने के लिए आपको फ्लो स्टेट के 3C method को समझकर उसकी तब तक प्रैक्टिस करनी होगी जब तक कि ये आपकी हैबिट ना बन जाए। तो दोस्तों, video पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटी वंटी नहीं दबाई हो तो दबा देना। Finally, you guys are amazing. Keep reading, keep learning, keep growing. Thank you for watching.